Hello friends, आज के इस वीडियो में मैं आपको ये बताने जा रहा हूँ कि कैसे आप अपने Nokia c31 Android mobile phone में आप जो है touch vibration सेटिंग को आप डिसेबल कैसे कर सकते हैं, यानी ऑफ कैसे कर सकते हैं, ठीक है। और ये टच वाइब्रेशन सेटिंग जो है डिसेबल होने के बाद ये सेटिंग कैसे काम करेगी, आज के इस वीडियो में मैं आपको डिटेल में जानकारी देने वाला हूं। तो चलिए यहाँ पे वीडियो को स्टार्ट कर लेते हैं। सबसे पहले तो आपको अपने मोबाइल फ़ोन में सेटिंग पेज आपको ओपन करना है, ठीक है। सेटिंग पेज ओपन कर लीजिए। सेटिंग पेज में आपको ना नीचे आना है, यहाँ पर आपको ऑप्शन मिल जाएगा ये साउंड का। साउंड पर आपको इसे सिलेक्ट करना है। अब साउंड के इस पेज में ना आपको नीचे आना है, यहाँ पर आपको ऑप्शन मिल जाएगा ये टच वाइब्रेशन। टच वाइब्रेशन इस ऑप्शन के ठीक सामने आपको ये बटन दे रखा है ना, इस बटन को आपको सिलेक्ट करना है। तो ये बटन आपका ब्लैक कलर में ऑफ हो जाएगा, यानी कि आपकी ये टच वाइब्रेशन सेटिंग इस तरीके से डिसेबल हो जाएगी, ठीक है। अभी टच वाइब्रेशन सेटिंग डिसेबल होने पर ये सेटिंग कैसे काम करती है ये मैं आपको समझा देता हूँ। आप अपने मोबाइल फ़ोन के किसी भी पेज पे होंगे ना, अगर आप किसी भी ऑप्शन को टच करेंगे तो आपका मोबाइल फ़ोन वाइब्रेट नहीं करेगा, ठीक है। ये सेटिंग जो है ना डिसेबल होने के बाद कुछ इस तरीके से काम करेगी आपके Nokia c31 Android mobile phone में, ठीक है। अब मैं आपको है ना ये बता देता हूँ कि कैसे आप ये टच वाइब्रेशन सेटिंग को अपने मोबाइल फ़ोन में शॉर्टकट तरीके से कैसे ढूंढ सकते हैं, ठीक है। इसके लिए आपको करना क्या होगा, आपको अपने फ़ोन में सेटिंग पेज ओपन करना है। सेटिंग पेज में आपको सबसे ऊपर ये सर्च सेटिंग का ऑप्शन सेलेक्ट करना है और यहाँ पर आपको सर्च बार में टाइप करना है टच वाइब्रेशन, ठीक है। टच वाइब्रेशन आप यहाँ पे सेटिंग का पूरा नेम आप टाइप कर दीजिए इस तरीके से, तो आपको नीचे ये ऑप्शन शो हो जाएगा टच वाइब्रेशन का, ठीक है। तो यहाँ पर ना आपको एक बात का और ध्यान रखना है कि जब भी आप ये सर्च बार में सेटिंग का नेम आप टाइप करते हैं ना, तो आपको स्पेलिंग मिस्टेक नहीं करनी है। अगर आप स्पेलिंग मिस्टेक करेंगे ना तो आपको नीचे ये ऑप्शन दिखाई नहीं देगा, ठीक है। इस बात का ध्यान रखना है, स्पेलिंग मिस्टेक आपको नहीं करनी है, ठीक है। तो चलिए वीडियो को आगे बढ़ाते हैं। जब ये ऑप्शन नीचे टच वाइब्रेशन का शो हो जाएगा ना, इसे आपको सिलेक्ट करना है। इससे क्या होगा, आपका मोबाइल फ़ोन आपको डायरेक्टली इस सेटिंग में आपको लेकर आ जाएगा और इस सेटिंग को हाईलाइट करेगा। तो ये मैंने आपको एक शॉर्टकट तरीका बता दिया है इस सेटिंग को ढूंढने का आपके मोबाइल फ़ोन में।